हेलो एवरीवन, सो आज हम डिस्कस करेंगे हमारा टॉपिक फिजिकल ज्योग्राफी का जियोमॉर्फोलॉजी एंड सोलर सिस्टम। आज हम डिस्कस करेंगे पार्ट वन और इस वीडियो को लेके आ रहा हूँ मैं, मेरा नाम है dr vipan goyal, जो हमारा टेन थाउजेंड एम सी कोर्स है उसका एक पार्ट है। बढ़ते हैं आगे। इससे बढ़ने से पहले मेरे दो पेड कोर्सेज ten thousand M C Q course, ऐसे जी एस कोर्स आता है, आप परचेज़ कर सकते हैं StudyIQ ऐप के ऊपर। अगर आपको अच्छे लगते हैं तो अपने दोस्तों को बता सकते हैं। Start with the first question, which of the following is not related to the solar system. इनमें से सोलर सिस्टम के साथ कौन सी चीज़ नहीं जुड़ती? स्मॉल प्लैनेट, बिल्कुल सबसे स्मॉलेस्ट प्लैनेट कौन सा है आपका? मरकरी, ठीक है। प्लैनेट तो जुड़ेंगे जुड़ेंगे, स्मॉल प्लैनेट लार्ज प्लैनेट ये तो है ही है। कॉमेट की बात करें, ये भी आपके एटमॉस्फेयर में सोलर सिस्टम में देखने को मिलते हैं। ये फ्रोजन गैसेज होती हैं, फ्रोजन गैसेस। और मैंने आपको बताया था कि बा, बा, जो ये जो होता है कॉमेट्स, जब आपके सन के पास जा रहे होते हैं तो आगे पिघलते चले जाते हैं और ऐसे लगता है कि पीछे एक टेल चली जा, चलती चली जा रही है ग्रेविटेशन पुल के कारण। प्लैनेट की अगर हम बात करें तो हमारे आठ प्लैनेट हैं अभी, ठीक है। सो नेबुला, इसका आंसर क्या बनेगा? D. So nebula is not related to the solar system. Nebula जो होता है एक डेंस क्लाउड होता है, जो हमारी गैसेज होती हैं, जो आपका that is the helium, hydrogen, helium और डस्ट से बनी होती हैं, ठीक है। प्राइमरी स्टेज के ऊपर बनती हैं और ये डेंस होके आपकी क्या बना लेती हैं? गैलेक्सीज। और गैलेक्सी क्या होती हैं? आपके बिलियंस ऑफ स्टार्स होते हैं जो आपके गैस डस्ट से मिलके बने होते हैं, पैचेस वगैरह यहाँ पे बनते हैं यहाँ पे। Clear, this is very important point. अब एक चीज़ मैं बता देता हूँ, एक यहाँ पे प्लैनेट की डेफिनेशन डिस्कस कर सकते हैं हम। जो प्लैनेट होता है उसका एक डेफिनेशन होता है। प्लैनेट का डेफिनेशन जो हम बात कर सकते हैं प्लैनेट की डेफिनेशन के ऊपर, इसमें क्या होता है कि वो रिवॉल्व करना चाहिए अराउंड द सन, वो रिवॉल्व होना चाहिए अराउंड द सन, और उसका जो साइज़ होगा वो ऑलमोस्ट सफेरिकल साइज़ होना चाहिए, ठीक है। और एक जो है आपकी सफिशिएंट ग्रेविटी होनी चाहिए, जिससे क्या होगा कि वो ऑर्बिट के अंदर चलता चलता जो अपनी स्पेस है वो सारे नियर बाय सब स्पेस को जो है वो जो फ्री करता चला जाए। जैसे कि आपके रॉक्स हैं, एस्ट्रॉयड्स हैं, कॉमेट्स हैं, ये सारी सारी चीज़ें वो फ्री करता होना चाहिए आपके। तो these are called planet की डेफिनेशन। इसीलिए ये इन तीनों चीज़ों जो चीज़ें हैं ये आपकी प्रॉपर तरीके से नहीं है प्लूटो के अंदर। That that's why Pluto is not the Pluto is not the planet. तो आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। ये है जी नेबुला। नेबुला क्या होता है? इंटरस्टेलर क्लाउड, मतलब दो तारों के बीच में एक क्लाउड है, किसका? डस्ट का, हाइड्रोजन का और हीलियम का और बहुत सारी आयोनाइज्ड गैसेस का। Why do fold mountains have enormous thickness of sedimentary rocks? Sedimentary rocks की जो है थिकनेस इसमें फोल्ड माउंटेन्स में, why do fold mountains have, fold mountains की जो थिकनेस होती है सेडिमेंट्री रॉक्स में क्यों ज़्यादा होती है? So this is due to the sedimentary rocks, मतलब due to the accumulation of एक्यूमुलेशन ऑफ सेडिमेंट्स, यानी कि सेडिमेंट्स यहाँ पे एक्यूमुलेट होते रहते हैं और थिकनेस यहाँ पे बढ़ती चली जाती है और प्लैनेट्स जो हैं फोल्ड करके माउंटेन्स की फॉर्म में और आपके माउंटेन्स की फोल्ड, अ, जो है फॉर्म में बन जाते हैं और नेपे की फॉर्म में। मैं आगे डिस्कस करूंगा ये माउंटेन्स नेपे क्या होते हैं, बट इतना याद रखिए कि फोल्ड माउंटेन्स ऐसे होती हैं, फोल्ड माउंटेन्स बनती हैं, नेपे बनते हैं। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, due to the accumulation of the sediment in the geosyncline area. तो आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। So here is the geosyncline area जो नीचे की तरफ है, this is called geosyncline. यहाँ पे प्लेट टेक्टोनिक मूवमेंट होती है, सेडिमेंट्स क्या होते हैं एक्यूमुलेट होते रहते हैं सी के अंदर, जैसे ही एक्यूमुलेट होते हैं वो कंप्रेशन होता रहता है और जियोसिंक्लाइन जो होता है फील्ड होता रहता है और, अ, सेडिमेंट्स बनते रहते हैं, रॉक्स की कंप्रेशन होती रहती है। जैसे ही आपके सेडिमेंट्स फोल्ड हुए, फोल्ड माउंटेन्स बनेंगे और कंटिन्यूड जो है आपका कंप्रेशन चलता रहता है और प्लेट मूवमेंट यहाँ पे देखने को मिलती रहती है यहाँ पे। So these are the sedimentary और फोल्ड माउंटेन्स कहा जाता है। यहाँ पे, अ, क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा ऐसा स्ट्रक्चर है जो पैसिफिक रिंग ऑफ फायर में देखने को मिलेंगे। पैसिफिक रिंग ऑफ फायर का मतलब क्या है, जहाँ पे आपके वॉल्केनोज, अर्थक्वेक वगैरह यहाँ पे देखने को मिलते हैं, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी ट्रेंचेज हैं, बहुत सारी प्लेट्स हैं, टकराती रहती हैं, अर्थक्वेक वॉल्केनोज वगैरह आते रहते हैं। ये क्वेश्चन आपको याद करना है, ठीक है। एंडीज माउंटेन बिल्कुल आती हैं, इसके पार्ट में बनती हैं, न्यूजीलैंड बिल्कुल बनता है, फिलीपींस बनता है, ताइवान। तो ये चारों के चारों कंट्रीज जो हैं आपके बिल्कुल रिंग ऑफ फायर के ऊपर देखने को मिलती हैं। तो आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। 1 2 3 4 is the correct answer. यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे देखो बहुत सारी प्लेट्स हैं जिसके कारण टकराती हैं और बारिश, अ, बारिश कह रहा हूँ, वॉल्केनोज आते रहते हैं। Eurasian plate, Philippine sea plate, Indo Australian plate, ये Pacific plate, North American, Cocos, Caribbean, Nazca, South American, Antarctic, ये सारी रिंग ऑफ फायर के अंदर देखने को मिलती हैं। सो दीज आर इंपॉर्टेंट। और रिंग ऑफ फायर में देखो कौन कौन सी कंट्रीज मेन है, जैसे ताइवान होगी, जापान हो गया, वानुतु और, अ, मैक्सिको, न्यूजीलैंड और जो है आपका साउथ अमेरिका के अंदर ये एंडीज माउंटेन, और ये सारी माउंट, ये सारे जो कंट्रीज़ हैं ये देखने को मिलती हैं आपकी रिंग ऑफ फायर में। So these are very important. ऐसे बहुत सारी कंट्रीज़ हैं इसके अंदर जो मैं आपकी, अ, पिक्चर में लगा दूंगा, वहाँ पे, अ, ये जो पीडीएफ में डाल दूंगा। बहुत सारी कंट्रीज़ हैं इसमें, मैक्सिको है, Antarctic, Russia, that is Papua New Guinea, uh, New Indonesia, Canada, Peru, Guatemala, बहुत सारी कंट्रीज़ है इसके अंदर देखने को मिलती हैं। नेक्स्ट देखिए, composite volcano cone is also called the stratoconch because, देखिए कंपोजिट वॉल्केनिक कोन को जो है हम स्ट्रेटाकोन कहते हैं, क्यों कहते हैं? स्ट्रेटा मतलब स्ट्रेटिफिकेशन, जहाँ पे आपकी लेयरिंग देखने को मिलते हैं, फॉसिल्स वगैरह देखने को आपको मिलते हैं, क्योंकि इसके अंदर जो होता है लेयरिंग होती रहती है जिसमें लावा और ऐश आता है। लावा और ऐश की जो लेयरिंग होती है उसके हम कंपोजिट कोन कहते हैं। ये एक्सप्लोर कर जाते हैं और बहुत ज़्यादा स्पेस, बहुत ज़्यादा साउंड आती है वायलेंस के साथ। So this is very important, clear. Lava और ऐश के साथ, और ये हम पायरोक्लास्टिक मटेरियल इसको कहा जाता है, पायरोक्लास्टिक मटेरियल इसको कहते हैं। So these are very important point, clear. तो ये बनते हैं आपके due to the alternating layer of the Lava and the pyroclastic material. Answer इसमें वन ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। So these are very important point, clear. और इसमें बहुत सारी फॉर्मेशन कंपोजिट कोन की और bomb, volcanic ash, lava flow वगैरह यहाँ पे देखने को मिलता है। और यहाँ पे लावा देखो कौन सा है, पायरोक्लास्टिक फ्लो देखो, ठीक है, इस तरीके से देखने को आपको मिलता है यहाँ पे। So these are composite cone which is not a causative factor of the earthquake. इनमें से कॉजिटिव फैक्टर कौन सा नहीं है, वॉल्केनो का कौन सा नहीं है, कौन सा कौन सा फैक्टर नहीं है। अगर मैं वॉल्केनो की बात करें तो ऑब्वियसली बात है वॉल्केनो अर्थक्वेक के साथ संबंधित है। आइसो आइसोस्टेसी, आइसोस्टेसी क्या होता है, एक स्टेट होती है ग्रेविटेशनल इक्विलिब्रियम की। ग्रेविटेशनल इक्विलिब्रियम की एक स्पेस होती है जहां पे आपका अर्थ का क्रस्ट वाला पार्ट, ठीक है, अर्थ का क्रस्ट वाला पार्ट और मेंटल वाला पार्ट ऐसे आते हैं कि एक एलिवेशन के ऊपर करते हैं कि जो क्रस्ट होता है वो फ्लोट करता है एक एलिवेशन के ऊपर और डिपेंड करता है उसकी थिकनेस के ऊपर और आपकी डेंसिटी के ऊपर। और इसी के कारण ही आपकी जो टोपोग्राफिक स्ट्रक्चर होते हैं वो डिफरेंट टोपोग्राफिक स्ट्रक्चर हाइट के ऊपर कि माउंटेन्स की हाइट अलग है, प्लेटूज वगैरह की हाइट अलग है, तो वो आइसोस्टेसी उसको कहते हैं। टेक्टोनिक मूवमेंट, बिल्कुल टेक्टोनिक मूवमेंट जो है ये देखने को आपको मिलती है। टेक्टोनिक मूवमेंट के कारण प्लेट टेक्टोनिक मूवमेंट होती रहती है। वेव्स, वेव्स के कारण सुनामी आती है, वेव्स के कारण सुनामी आती है, ठीक है, जो आपका एक जापानीज वर्ड है, जापानीज वर्ड है, ठीक है। सो यहाँ पे नॉट ए कॉजिटिव फैक्टर पूछा है तो इसमें ऑब्वियसली बात है आपका क्या बनेगा, डी ऑप्शन बनेगा। Waves are not the causative factor for the earthquake, answer is D option बनेगा। ये बस याद करने वाला क्वेश्चन है। Ima is an example of, किस टाइप का वॉल्केनो है ईमा? ईमा जो है एक एक्टिव वॉल्केनो है, एक्टिव वॉल्केनो, बस इतना याद करिए, एक्टिव वॉल्केनो है जो फटाफट आप जो है फूटता रहता है, ये फूटता रहता है ये। अब यहाँ पे देखो बहुत सारे जो आपके जो अर्थक्वेक हैं जो सबसे ज़्यादा जो देखने को मिलते हैं ये वॉल्केनोज वगैरह कहाँ पे देखने को मिलते हैं, पैसिफिक रिंग ऑफ फायर में, Aleutian island of Kamchatka, Japan, Philippines, Indonesia जो मैंने आपको बताया था, Solomon island, Tonga, North island, New Zealand, Andes of Central America, Alaska, ये सारे पार्ट आते हैं। यहाँ पे वर्ल्ड के सबसे ज़्यादा जो है आपके वॉल्केनोज अर्थक्वेक देखने को मिलते हैं। अटलांटिक कोस्ट के ऊपर देखो Saint Helena, Cape Verde island, Iceland and Azore, ये आपको देखने को मिलते हैं यहाँ पे। मेडिटेरेनियन रीजन के अंदर देखो वेसुवियस, स्ट्रोम्बोली, स्ट्रोम्बोली को हम light house of the Mediterranean house भी कहते हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। स्ट्रोम्बोली को हम लाइट हाउस ऑफ मेडिटेरेनियन भी कहते हैं। Aegean island, these are the active volcanoes in the Mediterranean region. Great Rift region के अंदर देखिए माउंट किलिमंजारो, माउंट कीनिया, और ये आपका ईस्ट अफ्रीकन वैली के अंदर है, एक्सटिंक्ट वॉल्केनो होते हैं। कैमरून जो है ये ओनली जो है आपका आपका एक्टिव वॉल्केनो है वेस्ट अफ्रीका के अंदर। जो other parts of the world हैं वहाँ पे माउंट पेले हैं और लेसर एंटलीज के अंदर ये भी आपका वॉल्केनिक आइलैंड है। इंडिया के अंदर दो आइलैंड है, बैरन आइलैंड और अंडमान निकोबार आइलैंड के अंदर है आपका एक्टिव वॉल्केनो। नारकोंदाम जो है ये आपका एक्सटिंक्ट वॉल्केनो है, ये खत्म हो चुका है नारकोंदाम। ये आपके अंडमान निकोबार दोनों देखने को मिलते हैं। और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ अर्थक्वेक की जो मैंने आपको बताया, मेनली आपका सरकम पैसिफिक एरिया जो वर्ल्ड के सबसे ज़्यादा आपके यहाँ पे अर्थक्वेक आते हैं देखने को मिलते हैं, और कुछ आपके मेडिटेरेनियन और हिमालयन बेल्ट के अंदर, एशिया माइनर ये वगैरह एरिया में देखने को मिलते हैं, क्योंकि यहाँ पे प्लेट टेक्टोनिक मूवमेंट होती रहती है। These are very important, clear. कुछ इंपॉर्टेंट मैं आपको वॉल्केनिक इरप्शंस बता देता हूँ। माउंट वेसुवियस इन इटली के अंदर है, ये आपका कॉम्पोजिट वॉल्केनो है। और माउंट कराकताओ इन सुंदा स्टेट हैं, ये आपकी जावा, सुमात्रा, यहाँ पे ये सारे आपको उसमें मिलेंगे, क्या नाम है अपना पीडीएफ में मैं डाल दूंगा ये सारी चीज़ें, तो इसमें देख लेना कि ये पूछे जाएंगे, लोकेशन बेस पूछा जाएगा। माउंट तंबोरा कहाँ पे है, इंडोनेशिया के अंदर, तो ये वॉल्केनिक इरप्शन से बने हुए हैं। याद रखना है सारे फैक्टर, आपको सारे पॉइंट्स याद रखने हैं। चलिए जी अगला देखते हैं। ये कुछ माउंट्स, माउंटेन के नाम है और कुछ कंट्रीज़ के नाम है, कहाँ पे कहाँ पे देखने को मिलते हैं। जापान के अंदर माउंट फुजियामा देखने को मिलता है, ये बनेगा फोर्थ ऑप्शन, ठीक है, ये बनेगा fourth option. Mount Hawaii that is in the Mount Mauna Loa US के अंदर, ये बनेगा थर्ड। सिसली इटली, इटली के अंदर है आपका माउंट एटना, ये बनेगा वन ऑप्शन। और आइसलैंड के अंदर जो है लकी, तो ये बनेगा two option. Four three one two, answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा, B option is the correct one. अगला देखते हैं, असर्शन देखिए, रीजन देखिए। The outer core of the earth's interior is in the molten state while the inner core is in the solid state. ये क्या कह रहा है, जो आउटर कोर है वो आपका मोल्टन स्टेट में है, यानी कि लिक्विड वगैरह है, लेकिन जो इनर कोर है वो सॉलिड स्टेट में है। बिल्कुल सही है ये स्टेटमेंट। ये इंटीरियर के अंदर जो आपकी आउटर कोर है वो मोल्टन स्टेट में बिल्कुल है और सॉलिड स्टेट में है इनर वाली, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है आपकी। दूसरा देखते हैं, the P seismic waves disappear in the outer core while S waves penetrate up to the inner core. पहली बात तो जो पी वेव्स होती हैं इनको आप प्राइमरी वेव्स कहते हैं, ये आपकी सीस्मोग्राफ के ऊपर सबसे पहले आती हैं, फास्टेस्ट होती हैं, ये सॉलिड, लिक्विड और गैसेस से क्रॉस कर जाती हैं, तो इसका मतलब ये डिसअपियर तो होंगी नहीं, आउटर कोर में भी डिसअपियर नहीं होंगी, सभी जगह के ऊपर चलेंगी, आपकी सॉलिड पे भी चलेगी, लिक्विड पे चलेगी और आपका गैस के ऊपर भी जो है चलेगी, मतलब क्रॉस करके निकल आएगी। और एस वेव को हम प्रेशर वेव भी कहते हैं, जो आपके डॉग्स वगैरह होते हैं ये जल्दी से जल्दी भाप लेते हैं इस चीज़ को। एस वेव की अगर मैं बात करता हूँ, एस वेव की, एस वेव जो है सेकेंडरी वेव्स हैं जो अर्थक्वेक के ऊपर, अर्थक्वेक के ऊपर जो है दूसरे नंबर पे आती हैं और ये स्लो होती हैं पी वेव से। और ये ध्यान रखना है कि एस वेव जो है आपकी सॉलिड ने, सॉलिड से निकलती हैं। नो डाउट कि इनर कोर जो है आपका सॉलिड स्टेट में है, ये आपका स्टेटमेंट बिल्कुल दूसरा तो सही है, लेकिन पी वेव्स की बात आ रहे हैं, ये आउटर कोर में डिसअपियर नहीं होती, ये आपकी सॉलिड लिक्विड गैसेस से निकल के चली जाती हैं। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो क्या बनेगा, दैट इज द असर्शन आपका राइट है और रीजन आपका गलत है, तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा right answer. Very very important, clear, याद रखना है। पहला स्टेटमेंट सही है और दूसरा स्टेटमेंट आपका गलत है, आंसर इज सी ऑप्शन. यहाँ पे देख लो, यहाँ पे देख लो, यहाँ पे देखो आउटर कोर जो है लिक्विड है और इनर कोर आपका सॉलिड है। और उसके बाद जो क्रस्ट है आपका कॉन्टिनेंटल क्रस्ट है जो बनती है सियाल से, और ओशियानिक क्रस्ट जो है बसाल्ट वाली है, दैट इज कॉल्ड सीमा से बनती है, सिलिकॉन एंड मैग्नीशियम से। Continent, ocean, atmosphere, hydrosphere, asthenosphere जो आपका इस तरीके से देखने को मिलता है। So these are important points. चलिए जी आगे डिस्कस करते हैं।
अ, अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए कुछ आपकी लेयरिंग है जो डिसकॉन्टिन्यूटीज वगैरह देखने को मिलती है। अगर मैं बात करूँ कि यहाँ पे मोहरोविक डिसकॉन्टिन्यूटी, एक्चुअली मोहरोविक डिसकॉन्टिन्यूटी बन-, बनती है लोअर क्रस्ट और अपर मेंटल के बीच में, उससे पहले बनती है कॉनरॉड, अ, कॉनरोड, अ, डिसकॉन्टिन्यूटी जो अपर और लोअर क्रस्ट के बीच में देखने को मिलेगी। रैपिटी जो देखने को मिलेगी upper mantle and lower mantle के बीच में। गुटनबर्ग जो है आपका लोअर मेंटल और आउटर कोर के बीच में। लेहमैन जो है आउटर कोर और इनर कोर के बीच में देखने को मिलती है। एक्चुअली आपको मैं बताता हूँ इसको याद करने का तरीका कैसे होगा। याद करने का जो तरीका है वो क्या है, that is आपका इसको याद करने का तरीका क्या है, आप इसको ऐसे डिवाइड कीजिए, क्रस्ट, अ, सॉरी हाँ क्रस्ट, मेंटल, मेंटल और कोर, क्रस्ट, मेंटल और कोर वाला पार्ट है, ठीक है। इसमें क्रस्ट में आपके लेयर है, इसमें मेंटल में आपकी केयर है, और यहाँ पे भी outer crust, inner crust, upper mantle, lower mantle, that is outer core, inner core, ठीक है। और इसमें एक स्टेटमेंट याद रखना, वर्ड याद रखना, C M are good leaders, C M are good leaders, ये याद रखना। सी पहले आ जाएगी आउटर कोर इनर कोर के बीच में सी आ जाएगा, इनर कोर अपर मेंटल में एम आ जाएगा, अपर मेंटल लोअर मेंटल में आपका आ जाएगा आर, लोअर मेंटल और अपर को आउटर कोर में आ जाएगा जी, आउटर कोर इनर कोर में आ जाएगा एल, ठीक है। So what is this, so outer core inner core में आपका बन गया कॉनरेड, यहाँ पे आपका, अ, इनर कोर अपर मेंटल में मोहरोविक, रैपिडी बन गया आउटर, अ, अपर मेंटल और लोअर मेंटल के बीच में, और गुटनबर्ग बन गया लोअर मेंटल आउटर कोर के बीच में, और आउटर और इनर कोर के बीच में लेमन बन गया। जैसे जैसे आप नीचे चले जाएंगे टेम्परेचर बढ़ता चला जाएगा, डेंसिटी बढ़ती चली जाएगी। So these are very important part. अगला देख लेते हैं। अगला देखिए जी क्या कहता है, monster earthquake cum tsunami, monster earthquake, earthquake cum tsunami, earthquake आया और सुनामी आई, और जो हिट करी जापान के ऊपर, ठीक है, कब, 2011 में। बस ये आपको पता होना चाहिए, ये नॉर्मल क्वेश्चन है। ये कितने हाइट की थी, ये जस्ट क्वेश्चन है आपका, वैसे मुझे नहीं लगता ये क्वेश्चन आएगा पेपर में, बट एग्जाम का क्वेश्चन है तो इसलिए मैंने इसको करवा दिया। तो बस इसका नाम याद रखना, कितने फीट थी, 8 फीट थी, that's it. The upper part of the mantle upon which the crust of the earth float is called. देखिए जी, upper part of the mantle को क्या कहते हैं, जहां पे आपकी क्रस्ट फ्लोट करती है उसको क्या कहा जाता है, that is called asthenosphere उसको कहते हैं। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, एस्थेनोस्फीयर, क्लियर याद रखिए। और जो आपकी लिथोस्फीयर होता है उसे हम क्रस्ट वाला पार्ट कहते हैं, ठीक है, क्रस्ट वाला पार्ट, और ये फ्लो करता है आपका एस्थेनोस्फीयर से। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। बाकी एस्थेनोस्फीयर जो होता है हाईली विशियस होता है और मैकेनिकली वीक होता है, डक्टाइल होता है मेंटल वाला पार्ट। और मोहरोविक डिसकॉन्टिन्यूटी आपको मैंने बताया था क्रस्ट और मेंटल के बीच में देखने को मिलती है, ठीक है। और that's it. तो ये आपको याद रखना है, आंसर इसमें डी। अच्छा, आपका मीजोस्फीयर होता है, that is the third layer होती है आपके एटमॉस्फेयर की, जो सबसे ज़्यादा कोल्डेस्ट लेयर देखने को मिलती है, कोल्डेस्ट लेयर। यहाँ पे देखो मेंटल हो गया, ये हो गया कोर वाला पार्ट हो गया, अपर मेंटल को हम एस्थेनोस्फीयर कहते हैं, जहाँ पे आपका लिथोस्फीयर फ्लोट कर रहा है, यानी कि क्रस्ट फ्लोट कर रहा है।
During the Pleistocene epoch the four glacial phases, glacial phase, glacial के चार फेजेज आए थे जो हमने आइडेंटिफाई किए थे, उसको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है आपका अर्ली टाइम से कैसे बनेगा। प्लीस्टोसिन जो पीरियड है ये आपका 30 लाख साल पहले बना था, थी 30 lakh years ago. Pleistocene age के अंदर जो है आपका कंडीशंस हैं यूनिफॉर्म नहीं थी और चेंजेस होते रहे थे, टाइम टू टाइम चेंजेस हो रहे थे। और इसमें क्या बना था और आइस एज वगैरह देखने को मिली थी। और इसमें चार तरीके के आपके जो है पीरियड थे, चार तरीके की आइस एज बनी थी और वो कौन सी थी ये याद करो, ये रट्टे वाला क्वेश्चन है। That is a Günz, Mindel और रिस और आपका वर्म। तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। गुंस, मिंडल, रिस और वोम। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर बनेगा। B option is the right one. The lake created by the Aswan dam in Africa is. Aswan dam जो है, असवान डैम के ऊपर जो लेक बनती है आपकी अफ्रीका के अंदर, उसको हम क्या कहते हैं, याद कीजिए, that is called Nasser, Nasser lake कहा जाता है। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। और ये जो बना है नाम इजिप्ट के प्रेसिडेंट के ऊपर बना है, आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। लेक चाड जो है ये भी आपकी जो है अफ्रीका के अंदर है, अफ्रीका के अंदर, और इसको हम क्या कहते हैं, एंडोरिक, एंडोरिक लेक कहा जाता है। एंडोरिक लेक, एंडोरिक लेक क्या होती है, जो आपका रिटेन कर लेती है पानी को, अलाउ नहीं करती, बाहर आउटफ्लो अलाउ नहीं करती, लेकिन इनटेक कर लेती है, पानी अंदर तो आता है लेकिन बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। जैसे कि आपका रिवर्स का, ओशन का पानी अंदर तो आ जाएगा लेकिन बाहर नहीं जाएगा, इसीलिए दलदल वाली कंडीशन, स्वैम्पी वाली कंडीशन यहाँ पे बनती रहती है। लेक विक्टोरिया की बात करें तो ये जो है आपकी ग्रेट अफ्रीका की ग्रेट लेक्स में देखने को आपको मिलती है। तंजानिका की बात करें तो ये भी आपकी अफ्रीका की ग्रेट लेक्स में देखने को आपको मिलती है और दूसरी ओल्डेस्ट फ्रेश वाटर लेक है वर्ल्ड के अंदर, ठीक है। So this is very important. और आंसर इसमें क्या बनेगा, सी ऑप्शन बनेगा correct answer, Nasser is the right one. तो ये है lake Nasser, so that is in the, this is the Aswan dam, ये है आपका अफ्रीका के अंदर। यहाँ पे नाइल रिवर है जो आपकी अफ्रीका की सबसे बड़ी नदी है, नाइल रिवर इजिप्ट से स्टार्ट होती है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है रेड सी, रेड सी और मेडिटेरेनियन सी के बीच में आपका एक जो कैनाल है that is called Suez canal, Suez canal भी देखने को आपको मिलती है यहाँ पे। So this is very important part. Crust की जो लेयर है वो कितनी होती है, देखिए अब यहाँ पे डिपेंड करता है क्वेश्चन का। वैसे ये क्वेश्चन सारे ऑप्शन गलत हैं क्योंकि क्रस्ट की जो थिकनेस होती है 5 से 70 किलोमीटर के बीच में देखने को मिलती है, इतनी थिक होती है, जिसमें अगर मैं दो हिस्सों में डिवाइड करता हूँ तो आपकी क्रस्ट और मेंटल वाली थिकनेस आती है, सॉरी क्रस्ट और ओशियानिक क्रस्ट की, कॉन्टिनेंटल क्रस्ट की और आपका ओशियानिक क्रस्ट की आपकी पार्ट आता है। जो कॉन्टिनेंटल क्रस्ट होता है ये थिक होता है, ठीक है, और ये होता है 35 से 70 किलोमीटर के बीच में, और जो मेनली देखने को मिलता है ग्रेनाइट से, मेनली किससे देखने को मिलता है, ग्रेनाइट से देखने को बन के मिलता है। ओशनिक क्रस्ट की अगर हम बात करते हैं तो ओशन से बनता है, ये थिन होता है और ये 5 से 7 किलोमीटर के बीच में देखने को मिलती है। क्लियर। और ये बनती है मेनली बसाल्ट से, बसाल्ट से। क्लियर। और कॉन्टिनेंटल मतलब सियाल, सिलिकॉन एल्यूमिनियम, ओशनिक मतलब सीमा, दैट इज सिलिकॉन मैग्नीशियम देखने को मिलता है यहाँ पे। So these are very important part. तो इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो क्या बनेगा, इसमें कोई भी ऑप्शन मेरे को सही नहीं लग रहा, मैं आपको बता दूं, क्योंकि क्रस्ट पूछा है, हाँ, उसने ये नहीं पूछा कि कौन सी क्रस्ट। अगर यहाँ पे क्रस्ट कॉन्टिनेंटल क्रस्ट पूछता तो 35 से 70 वाला बनता, तो इसमें जो भी ऑप्शन नहीं था। अगर ओशनिक की बात करें तो ये 5 से 7 किलोमीटर है, तो अगर मैं रेंज की बात करूँ तो 5 से 70 किलोमीटर हो गया, तो मिनिमम रेंज आपकी पचास पाँच और मैक्सिमम आपकी जो है 70 बन जाएगी। तो हमें नहीं पता कि किस चीज़ के लिए बात कर रहा है, तो मैं इस क्वेश्चन को गलत कह ठहराऊंगा और एक प्रॉपर तरीके से इम्प्रॉपर क्वेश्चन है। सो देख लेना, जो भी आपको पेपर में आएगा ऐसी आएगा, 5 से 70 किलोमीटर, और आपकी ओशनिक भी बता दी मैंने और कॉन्टिनेंटल भी बता दी, तो नन ऑफ दीज बनेगा इसका राइट आंसर। यहाँ पे देखो 5 से 70 kilometre, lithosphere crust and upper mantle वाला पार्ट, मोहरोविक डिसकॉन्टिन्यूटी है, एस्थेनोस्फीयर जो है आपका पार्शली मेंटल मेल्टेड होता है, Gutenberg discontinuity outer core liquid है और इनर कोर आपका सॉलिड है, जो जो हम बातें कर चुके हैं, और जो लोअर मेंटल है वो आपका सॉलिड देखने को मिलता है। So these are very important. Coral reef जो होते हैं, प्रवाल भित्तियाँ, ये क्या किस चीज़ का नमूना होते हैं? सो, ये होते हैं आपके ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट। ओशन के अंदर ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट ये देखने को आपको मिलते हैं। रेन फॉरेस्ट होते हैं, डेंस कम्युनिटीज़ होती हैं ये, और ये आपके बहुत सारे क्लाइमेट को ठीक कर ले करके लेके चलते हैं। तो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. और ये बड़ा इंपॉर्टेंट सोर्स है आपका फिशरी का, कोस्टल प्रोटेक्शन का, मेडिसिन का, रिक्रिएशन का और टूरिज्म का। So these are very important. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा। कोरल्स वैसे मैंने ओशंस में आपको बताए थे, बट अदरवाइज मैं बता देता हूँ कि कोरल जो बने होते हैं वो कौन से ऑर्गेनिज्म से बने होते हैं। ये मल्टीपल मल्टीपल मल्टी सेलुलर होते हैं, जिसे हम कहते हैं पॉलिप कहा जाता है। ये पॉलिप जो होते हैं ये होते क्या हैं, माइक्रोस्कोपिक एल्गी, जिसे हम क्या कहते हैं, जूजेंथिले कहा जाता है। जूजेंथिले इसको कहते हैं। क्लियर। और जूजेंथिले इसको कहते हैं, म्यूचुअली म्यूचुअल रिलेशनशिप होती है इसके अंदर, म्यूचुअल रिलेशनशिप। ये कोरल जो प्रोवाइड करते हैं जूजेंथिले को, जूजेंथिले को जो प्रोवाइड करते हैं, कंपाउंड्स प्रोवाइड करते हैं जो आपके फोटोसिंथेसिस में आपको हेल्प करते हैं, प्रकाश संश्लेषण में आपको हेल्प करते हैं। These are very important. Clear. और कैल्शियम कार्बोनेट के बने होते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट के। और जूजेंथिले जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं कि जो ये डिफरेंट डिफरेंट कलर आते हैं इसके लिए। These are very important point. Clear. अगर आप बहुत ज़्यादा टेम्परेचर दे दोगे, बहुत ज़्यादा एक्सेस कंडीशन दे दोगे और ये सिम्बायोटिक एसोसिएशन टूट जाएगी जूजेंथिले की एल्गी के साथ, जिसके कारण जो है कोरल्स खत्म हो जाएंगे। हमारे इंडिया में कोरल्स बहुत जगह के ऊपर हैं, जैसे कि चार जगह के ऊपर इंडिया की बात करें तो गल्फ ऑफ कच्छ में है, और आपका लक्षद्वीप में है, गल्फ ऑफ मनार में है, अंडमान निकोबार आइलैंड में है। तो यहाँ पे हमें देखने को मिलते हैं दैट इज़ चार आपके जो दैट इज़ द कोरल्स देखने को मिलते हैं इंडिया में। अगला देखते हैं जी, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जब विंड्स ब्लो करती हैं एक ही डायरेक्शन में डेजर्ट कंडीशन के अंदर, तो वहाँ पे क्या होता है? तो वहाँ पे इरोजन देखने को मिलती है। यहाँ पे दिखा देता हूँ मैं आपको। तो इस तरीके से क्या होता है कि जब आपकी हवा एक ही साइड पे चली जाती है तो आपका ये एक ही डायरेक्शन में चली जाती है, तो इसको हम क्या कहते हैं, यारदंग कहा जाता है, यारदंग जिसको कहते हैं। क्लियर, यारदंग कहा जाता है यहाँ पे। तो ये यारदंग यहाँ पे बनते रहते हैं। क्लियर, इसका जो क्या करते हैं कि ये ब्लो कर देते हैं एक जगह से दूसरी जगह के ऊपर, और ड्यूअल प्रोसेस चलता है यहाँ पे, जो डिफ्लेशन का भी आपका प्रोसेस चलता है, अब्रेजन का भी प्रोसेस चलता है, यानी कि चीज़ें टूटती चली जाती हैं, क्योंकि अब्रेजन जो होता है यहाँ पे लेवल के ऊपर ज़्यादा होता है, देखने को मिलता है। So these are very important point. यहाँ पे देखो, यहाँ पे आ, कुछ रॉक्स हैं, जैसे मशरूम रॉक्स हैं। यहाँ पे जो इरोजन होता रहता है नीचे की तरफ, यहाँ पे इरोजन हुआ, ये टूटा, एक जगह से दूसरी जगह तक ले गया, और ये पीछे क्या बन गई, मशरूम रॉक यहाँ पे देखने को मिल जाती है, मशरूम शेप बन जाती है। यहाँ पे ज्यूगन, ज्यूगन जो है ये क्या होता है, ये एक आपका टेबल, टेबल होता है, table shaped, table shape rock बन जाती है यहाँ पे। क्लियर, मोर रेजिस्टेंट होती है, सेमी एरिड एरिया में देखने को आपको मिलती है, सेमी एरिड एरिया में। क्लियर, और ये है डेमोसिल्स, डेमोसिल्स ये क्या होता है, डेमोसिल्स क्या होते हैं, ये पिलर बन जाते हैं, ये रॉक के पिलर बन जाते हैं, रॉक के, रॉक के पिलर बन जाते हैं, जो आपके रेजिस्टेंट रॉक्स होती हैं above the soft rock, soft rock के ऊपर रेजिस्टेंट रॉक हो जाती हैं, जो आपका डिफरेंट टाइप ऑफ इरोजन यहाँ पे देखने को मिलता है। यहाँ बन गया यारदंग, जो आपका एक ही हवा में हवा का प्रेशर चलता जा रहा है, दैट इज कॉल्ड यारदंग कहते हैं। So these are very important. तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है, दैट इज सी ऑप्शन बनेगा। क्लियर, सी ऑप्शन। बाकी मैंने आपको सारे पॉइंट्स बता दिए हैं यहाँ पे। चलते हैं आगे। The smallest island country in the Indian Ocean is, smallest island country जो इंडोनेशिया जो है हमारी, that is a Maldives, Indian Ocean के अंदर मालदीव्स है। So this is very important point. So मैं दिखा देता हूँ आपको। सो ये है आपकी मालदीव्स, ये आपकी सबसे स्मॉलेस्ट कंट्री है ओशन, इंडियन ओशन के अंदर। और यहाँ पे आपके एटोल्स वगैरह देखने को मिलते हैं, सैंड बार, कोरल रीफ वगैरह देखने को मिलते हैं। यहाँ पे एक पॉइंट देखिए, यहाँ पे क्या है, Assumption Island, this is very important. Assumption Island जो है ये, ये आइडियल है, ये मेडागास्कर वाला पार्ट है। यहाँ पे एक चीज़ आपको और दिखाता हूँ, सॉरी, हाँ, अजम्पशन आइलैंड, यहाँ पे आपका एक मोजाम्बिक चैनल चलता है, Mozambique channel, this is very important, जो मोजाम्बिक को अजम्पशन आइलैंड से जोड़ता है, ठीक है। ये मोजाम्बिक चैनल से ये आइडियल लोकेशन है अजम्पशन आइलैंड की, आइडल है ताकि आपका जो है हम मोजाम्बिक चैनल को धीरे धीरे देखते रहें और इंटरनेशनल ट्रेड हमें देखने को मिलता रहता है। सो अजम्पशन आइलैंड जो है ये किसके अंतर्गत आते हैं, सेशल्स के अंदर अंतर्गत आते हैं, और this is very very important part, clear. और मोजाम्बिक जो होता है ये हमेशा आपको देखने को मिलता है इंडियन ओशन के अंदर, between the South East African countries of Madagascar and the Mozambique. Madagascar और मोजाम्बिक के बीच में है आपका Mozambique channel, this is very very important, यहाँ पे देखने को मिलता है यहाँ पे, क्लियर। सो याद रखना है। So these are very important point, Assumption Island very important है। चलिए जी, In due course of the time and meander loop cut off the river from the river, uh, and from the cut off lake is called as. देखिए जी, जब रिवर फ्लो करती है तो हमेशा इस तरीके से फ्लो करती है, तो that is called मियांदर। जब भी ये, ये, ये चीज़ अपने आप को काट के अलग अलग से ऐसे बना ले तो इसको हम क्या कहते हैं, ऑक्सबो लेक कहा जाता है। तो इस पॉइंट का आंसर क्या बनेगा, ए ऑप्शन बनेगा। ऑक्सबो लेक इसको कहते हैं। और ओएसिस क्या होता है, बंजर के अंदर जमीन भूमि, उसको ओएसिस कहते हैं। जैसे कि अगर मैं हिस्ट्री की बात करूँ, ओएसिस ऑफ सिंध का किसे कहा जाता है, मोहनजोदारो को कहते हैं। लेगून का मतलब क्या होता है, लेगून का मतलब होता है कि जो आपकी लेक है मेन लेक से आपकी हट गई तो वो लेगून बन जाती है। टेक्टोनिक प्लेट, टेक्टोनिक मूवमेंट वगैरह देखने को मिलती है यहाँ पे। सो ये हेयर is a meander, ये है मियांदर, क्लियर, ये वाली, और यहाँ से कट गई ये तो that is called आपकी ऑक्सबो लेक इसको कहते हैं। इरोजन जो है, इसकी इरोजन क्या करता है, इसकी नेक को नैरो करता रहता है और फ्लड आता रहता है और ये, अ, कुछ टाइम तक ये आपका पार्ट देखने को मिलता है और ये आपका रिवर कोर्स अलग से चलता है और ये आपका ऑक्सबो लेक बन जाती है यहाँ पे। तो this is very important part. चलिए जी अगला देखिए, the place which has the longest day and the shortest night on the twenty second of December. Longest day और शॉर्टेस्ट नाइट का मतलब क्या होगा कि ट्वेंटी सेकेंड ऑफ दिसंबर जब हमारी ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के ऊपर जो है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के ऊपर सन की लेयर्स पड़ रही होती हैं, जब सन की लेयर्स पड़ रही हैं ट्वेंटी सेकेंड ऑफ दिसंबर को, तो इसका मतलब क्या होगा कि वहाँ पे क्या होगा, लॉन्गेस्ट डे और शॉर्टेस्ट नाइट होगा। तो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के अंदर जो है आपकी कौन सी कंट्री है यहाँ पे, मेलबॉर्न, क्योंकि Melbourne that is in the Australia. Australia आपका बिल्कुल सदर्न हेमिस्फीयर में पड़ता है और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन भी साढ़े तेईस डिग्री सदर्न में पड़ती है आपके। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। चेन्नई की बात करें तो चेन्नई तो हमारे इंडिया में है, चेन्नई तो हमारा इंडिया में है, चेन्नई तो आपका इस जगह के ऊपर नहीं देखने को आपको मिलेगा। और मैड्रिड की बात करते हैं, स्पेन के अंदर है 40 डिग्री नॉर्थ के ऊपर, मॉस्को रशिया के अंदर 55 डिग्री नॉर्थ के ऊपर देखने को मिलती है। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। So here is the part जो हमने आगे भी मैं बहुत डिस्कस करूंगा इसको। यहाँ पे क्या होता है, साढ़े तेईस डिग्री जो है आपके साउथ के ऊपर जब सन की लेयर्स पड़ रही होती हैं, साढ़े तेईस डिग्री साउथ के ऊपर सन की लेयर पड़ रही होती हैं कैप्रिकॉन के ऊपर, तो उस दिन क्या होता है, सदर्न हेमिस्फीयर में, साउथ हेमिस्फीयर में, सदर्न हेमिस्फीयर में डे तो क्या होता है लॉन्गेस्ट होता है, नाइट क्या होती है शॉर्ट होती है। लेकिन इसके उल्टा देखा जाए तो अगर मैं कहूँ कि जब सन की रेज यहाँ पे पड़ रही है तो नदर्न हेमिस्फीयर में क्या होगा, नदर्न हेमिस्फीयर में क्या होगा उस टाइम पे, ठीक है, तो नदर्न हेमिस्फीयर में जो है आपका ठंड पड़ेगी तो विंटर हो जाएगा। इसीलिए हम साढ़े तेईस डिग्री साउथ के ऊपर जब सन की लेयर्स पड़ रही हैं तो इसको हम विंटर सॉल्स्टिस कहते हैं। और ऐसा ही उल्टा क्या होता है, summer solstice. Summer solstice in the northern hemisphere क्या होता है, आपके ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर सन की रेज पड़ रही होती हैं, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ के ऊपर सन की रेज पड़ रही होती हैं, जिसके कारण जो है यहाँ पे लॉन्गेस्ट डे होता है और नाइट आपकी शॉर्ट हो जाती है। और इक्वेटर के ऊपर, इक्वेटर के ऊपर यानी कि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, जीरो डिग्री के ऊपर जब सन की रेज पड़ रही होती हैं तो वर्नल इक्विनॉक्स लगता है मार्च इक्कीस बाईस को, यहाँ पे दिन और रात बराबर हो जाते हैं। और ऑटम इक्विनॉक्स लगता है सितंबर बाईस और तेईस को। तो this is very very important point.
Rocks having the large quantity of underground water and permitting ready flow of water as called. देखिए रॉक्स के अंदर जो है large quantity of, uh, underground water हो और उसको परमिट करे फ्लो को, पानी को फ्लो करे, तो उस ऐसी रॉक्स को हम क्या कहते हैं, ऐसी रॉक्स को हम कहते हैं परमिएबल रॉक्स इसको कहा जाता है। द, इम, अ, जो है परमिएबल रॉक्स को कहा जाता है। ये आपका पानी एब्जॉर्ब नहीं करती बट पानी को लेकर चलती रहती हैं, जिसके कारण जो है नीचे पानी बनता चला जाता है। ठीक है, आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। और एक्वीफर्स की बात करें, इसके अंदर जो है पानी होता है, वाटर होता है, और इसके अंदर पोर्स देखने को आपको मिलते हैं यहाँ पे, जिसमें स्पेसेस जो होती हैं कनेक्टेड होती हैं आपस में। पोरस की अगर हम बात करें तो इसके बीच में, रॉक्स के बीच में जो है एम्प्टी स्पेसेस देखने को मिलती हैं, जहाँ से आपका फ्लू, फ्लूइड जो है निकलता चला जाता है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, सी ऑप्शन। एक्विक्लूड, एक्विक्लूड क्या होता है, जियोलॉजिकल फॉर्मेशन में जो आपका जहाँ पे पानी जो है इम्परमिएबल होता है, इम्परमेबल फ्लो ऑफ वाटर देखने को मिलता है, लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर होता है पर परमिट नहीं करता पानी को, और पोरोसिटी वगैरह बहुत ज़्यादा होती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, सी ऑप्शन, परमिएबल रॉक्स इसको कहते हैं। सेडिमेंट्री रॉक्स की करेक्टराइज क्या होती है, सेडिमेंट्री रॉक्स में दो चीज़ें याद रखनी है, फॉसिल्स होता है यहाँ पे, और आपकी स्ट्रेटिफिकेशन लेयरिंग देखने को मिलती है, ठीक है, और आपका compression, compre-, compression, compaction, compression, compaction, cementation, और आपका लिथिफिकेशन। लिथिफिकेशन मतलब वही लेयरिंग वगैरह, लिथिफिकेशन ये देखने को आपको मिलती है, और इसी लिथिफिकेशन को आप क्या कहते हैं, स्ट्रेटिफिकेशन कहा जाता है। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। लिथिफिकेशन का प्रोसेस है, कंसोलिडेट होते हैं, कॉम्पैक्ट होते हैं सेडिमेंट्स वगैरह, और थिकनेस जो है आपकी वेरी करती रहती है, यहाँ पे लेयरिंग स्ट्रेटिफाइड होती चली जाती हैं। सो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, ए ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। Very important part, clear, A option is the right one. यहाँ पे सेडिमेंट्री रॉक्स जो होती हैं इसमें आपके फॉसिल वगैरह देखने को मिलते हैं। फॉसिल्स का मतलब क्या है, यहाँ पे आ, कोल के बारे में बात करें, नेचुरल गैस के बारे में बात करें, और जो है आपका ऑयल के बारे में बात करें, तो ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं यहाँ पे। तो सेडिमेंट्री रॉक्स तीन टाइप की हैं, मैकेनिकल, ऑर्गेनिकली और केमिकली फॉर्म्ड। मैकेनिकली जो बनती हैं sand, sandstone, conglomerate, limestone, shale और लोइस। ऑर्गेनिकली बनते हैं, ये सारे याद करने हैं आपको, ये पॉइंट्स पढ़ने हैं, ये मैं आपको उसमें पीडीएफ में भी डालूंगा ये वाले पॉइंट्स, ठीक है। लाइमस्टोन, हेलाइट, पोटाश आपके केमिकली बनते हैं। तो कई बार पेपर में ये पूछ लेते हैं कि अच्छा ये बताओ इनमें से लाइमस्टोन, इनमें से सेडिमेंट्री रॉक्स की एग्जाम्पल कौन सी है कौन सी नहीं। तो ये सारे आपको बाय हार्ट आपको याद होने चाहिए, इसमें आपको याद ही करना पड़ेगा, ये लॉजिक नहीं है कोई याद करवाने का, इसमें ये आपको पढ़ने पड़ेंगे बार बार। How many days in one year on the Mercury, मतलब मरकरी के ऊपर डेज कितने होते हैं, तो 88 डेज के अंदर जो है आपका uh, पूरा का पूरा वन ईयर है, और वन डे कितना होता है, 58 अर्थ डे के बराबर होता है। तो आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा डी ऑप्शन, 88 डेज, क्योंकि वो जो है आपका ऑर्बिट के ऊपर जो है वो घूम लेता है वहाँ पे। और अच्छा एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगा, मरकरी की बात करें तो मरकरी को गॉड ऑफ कॉमर्स कहते हैं, god of commerce, messenger of gods, messenger of gods, mediator between the gods and the mortal, ये भी मरकरी को कहा जाता है।
Light of the sun takes place how much time to reach earth, यानी कि सन की जो लाइट आती है वो कितने टाइम में पहुंचती है, 498 सेकंड में। 498 सेकंड का मतलब 8 मिनट 20 सेकंड के बीच अराउंड पहुंच जाती है, 18 second. Answer is B option. एक चीज़ आपको और बताना चाहूँगा, सन की लाइट 1.3 सेकंड में पहुंच जाती है, सन की सॉरी मून की लाइट 1.3 सेकंड में पहुंच जाती है। और, और सन के अंदर जो एनर्जी आती है वो न्यूक्लियर फ्यूजन के कारण आती है, नाभिकीय संलयन के कारण आती है, फ्यूजन के कारण। This is very very important point. So answer इसमें क्या बनने वाला है, बी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। When and where did the concept of the earth hour started? Earth hour का मतलब क्या है? अर्थ आवर का प्रोसेस जो है world wild life fund, world wild life fund for nature ने स्टार्ट किया था 2007 के अंदर। और ये कब होता है? लास्ट सैटरडे और लास्ट सैटरडे ऑफ मार्च को। लास्ट सैटरडे जो होता है मार्च का, उस दिन सेलिब्रेट करते हैं हर साल। इसमें क्या होता है कि इसमें 180 कंट्री से ज़्यादा क्या करते हैं, 8:30 बजे से रात को 9:30 बजे के बीच में ये लाइटें बंद करते हैं, और ताकि जो है आपके इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट किया जा सके और एनर्जी को आपका सेव किया जा सके, पॉजिटिव इन्वायरमेंट इंपैक्ट डालने के लिए। तो इसमें बात करते हैं ये कॉन्सेप्ट जो है आपका अर्थ आवर का स्टार्ट कब हुआ था, that is in the March 2007 in Sydney Australia के अंदर। आंसर इसमें क्या बनेगा, डी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। 2007 में सिडनी ऑस्ट्रेलिया से ये स्टार्ट हुआ था। ये सारे पॉइंट्स याद रखना किसने किसने स्टार्ट किया था। देखिए जी, ऐसी टर्म्स को हम क्या कहते हैं, जब 23 सितंबर को सन और दिन और रात बराबर हो जाते हैं, 12-12 घंटे के हो जाते हैं, उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, दैट इज ऑटम इक्विनॉक्स कहा जाता है, ऑटम इक्विनॉक्स, क्लियर। और स्प्रिंग इक्विनॉक्स देखिए 23 सितंबर को यहाँ पे ऑटम इक्विनॉक्स हो गया, 22 या 23 सितंबर को। 21 और 22 मार्च को क्या हो जाता है आपका, दैट इज स्प्रिंग इक्विनॉक्स कहते हैं। और यहाँ पे स्प्रिंग इक्विनॉक्स और वर्नल इक्विनॉक्स इसको कहा जाता है, जब सन की रेज जो होती हैं इक्वेटर के ऊपर पड़ रही होती हैं। विंटर सॉल्स्टाइस की अगर हम बात करते हैं, अगर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की बात करें तो ये कब होता है, जब साढ़े तेईस डिग्री साउथ के ऊपर जो है सदर्न के ऊपर लाइट पड़ रही होती है सन की, that is in the Tropic of Capricorn के ऊपर जब पड़ रही होती है तो विंटर सॉल्स्टाइस इसको कहते हैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। So this is very important part. ये देखो जून सॉल्स्टाइस, ये आपका क्या आ गया, दैट इज द, ये कैंसर के ऊपर रेज पड़ रही हैं, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ के ऊपर सन के लिए रेज पड़ रही हैं यहाँ पे। और यहाँ पे दिन लेंथ, लेंथ डे जो होगा वो लेंदी हो जाएगा और नाइट क्या हो जाएगी, शॉर्ट हो जाएगी। तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. ये 21 जून को फिनोमिना देखने को आपको मिलता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में होता है। यहाँ पे मार्च इक्विनॉक्स है 21 और 22 मार्च को, ठीक है। सितंबर की बात करें तो 22 और 23 सितंबर को जब इक्वेटर के ऊपर सन की रेज पड़ रही होती हैं, ये भी आपकी इक्वेटर के ऊपर रेज पड़ रही होती हैं। दिसंबर सॉल्स्टाइस जिसे हम कहते हैं विंटर सॉल्स्टाइस कहा जाता है, सन की रेज पड़ रही होती हैं साढ़े तेईस डिग्री सदर्न में, ठीक है। कैप्रिकॉन के ऊपर सन की रेज यहाँ पे पड़ रही होती हैं। तो this is very important point, clear, याद रखिए।
अगला देखिए, इनमें से ट्रू स्टेटमेंट बतानी है आपको किसके बारे में, इग्नियस रॉक के बारे में। ये क्या होते हैं, ये इग्निशियस, इग्निशियस रॉक क्या होते हैं, अग्नेय चट्टानें। क्या होता है कि जब सन, जब आपका जो मैग्मा होता है वो धरती के ऊपर आ जाए, लावा, लावा आ जाए तो जम जाए, तो उसको हम कहते हैं जो प्राइमरी रॉक्स, इग्नियस रॉक्स इसको कहा जाता है। और इसके अंदर फॉसिल्स नहीं होते, फॉसिल्स बिल्कुल नहीं होते, और स्ट्रेटिफिकेशन तो बिल्कुल भी लेयरिंग वगैरह देखने को नहीं मिलती। So that means they are crystalline as well as non crystalline होते हैं। ये क्रिस्टलाइन भी होते हैं और नॉन क्रिस्टलाइन भी होते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करता हूँ, ये प्लूटोनिक रॉक वगैरह और इग्निशियस रॉक वगैरह बनते हैं। अगर हम बात करते हैं आपका जो आपकी दैट इज़ इंट्रूसिव की, इंट्रूसिव का मतलब जो अंदर मैग्मा जम जाता है, और एक्सट्रूसिव का मतलब क्या होता है, जो बाहर आके मैग्मा जमता है। और ये फाइन ग्रेन होते हैं, एक्सट्रूसिव जो होते हैं ये फाइन ग्रेन होते हैं, फाइन ग्रेन, क्लियर। और जो इंट्रूसिव होते हैं ये आपके क्रिस्टल्स वगैरह यहाँ पे बन जाते हैं। तो this is very important point, clear. और एक होती हैं आपकी दैट इज कॉल्ड हाइपाबेजल, हाइपाबेजल जिसे आप कहते हैं डाइक रॉक्स, डाइक रॉक्स कहा जाता है, और इंटरमीडिएट रॉक्स कहते हैं। और ये होती हैं आपकी सेमी क्रिस्टलाइन, सेमी क्रिस्टलाइन, ठीक है, ये याद रखना है आपको, this is very important, clear. They have little amount of fossils, ये गलत है, फॉसिल्स नहीं होते, पोरस होते हैं, ये गलत है स्टेटमेंट आपकी। और इसके अंदर सिलिका नहीं होता, सिलिका तो होता है, आपको बताया था मैंने, आउटर क्रस्ट इनर क्रस्ट में सिलिका एल्यूमिनियम देखने को मिलता है। और जो आपका कॉन्टिनेंटल क्रस्ट होती है वो सियाल, सियाल की बनी होती है, ओशियानिक क्रस्ट आपकी सीमा की बनी होती है। और क्रस्ट आपकी बनेगी कहाँ से, जो आपका मैग्मा वगैरह आके जमता चला जाता है यहाँ पे, तो इसीलिए ये क्रिस्टलाइन भी होते हैं और नॉन क्रिस्टलाइन भी होते हैं। सो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। सो गाइज ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। बाकी जो अपडेट्स होंगे वो टेलीग्राम चैनल के ऊपर यहाँ पे मिलेंगे, इंस्टाग्राम के ऊपर आप मुझे यहाँ पे देख सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं। थैंक यू सो मच, और अच्छे से पढ़िए, और भी बहुत धमाकेदार क्वेश्चन आएंगे। So good luck guys, take care, bye bye, जय हिंद।